सो, आज की क्लास में हम हमारी Exercise 3.1 के आगे के क्वेश्चन कंटिन्यू करने वाले हैं। तो वैसे इस एक्सरसाइज में टोटल 10 क्वेश्चन है, तो 5 क्वेश्चन जो है ये पिछली क्लास में हम खत्म कर चुके हैं और बचे हुए 5 क्वेश्चन आज खत्म कर देंगे, मतलब 3.1 खत्म। और वैसे भी चैप्टर नंबर 3 अगर ओवरऑल देखा जाए तो जो इसका इंट्रोडक्शन वीडियो है उसमें हम चैप्टर नंबर 3 खत्म कर चुके हैं। उसमें हमने सारे के सारे जो कॉन्सेप्ट है उनको कवर किया है, साथ ही एग्जाम्पल लिए हैं ताकि आप चैप्टर नंबर 3 को बहुत अच्छे तरीके से डिटेल में समझ सको। तो इस वीडियो को जरूर देख लेना, इसको देख लोगे तो ये जो क्वेश्चन मैं आज कराने वाली हूँ ये आप खुद ही कर लोगे, ठीक है। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। बाकी हेलो एवरीवन, मैं हूँ प्रियंका और आज हम करने वाले हैं Exercise 3.1 के क्वेश्चन नंबर 6, 7, 8, 9 एंड 10। तो चलिए देखिए, सबसे पहले हमने लिया क्वेश्चन नंबर 6। तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, find the values of x, y and z from the following equation. यहाँ पर एक इक्वेशन दी है और हमको बोला जा रहा है एक्स वाई जेड की वैल्यू फाइंड करो, और यहाँ पर इक्वेशन में दो मैट्रिक्स दी हैं। और जैसा कि मैंने आपको इसके इंट्रोडक्शन में समझाया था कि अगर दो मैट्रिक्स इक्वल हैं, कहने का मतलब इनका ऑर्डर जो है ये भी सेम है और इनके करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स इक्वल हैं। तो सीधी सी बात है, जब ये दोनों इक्वल हैं मतलब इनके जो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट है, जैसे इसका करस्पॉन्डिंग एलिमेंट ये है, इसका करस्पॉन्डिंग एलिमेंट ये है, इसका करस्पॉन्डिंग एलिमेंट ये है और इसका करस्पॉन्डिंग एलिमेंट ये है, तो ये आपस में इक्वल होंगे क्योंकि इनके बीच में लगा हुआ है इक्वल। सो स्टार्टिंग में ही हमने ये सारी चीज समझ ली है। तो ये इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, सेकंड तो आप खुद बना ही लेंगे। चलिए सो यहाँ पर करते हैं इसको। तो यहाँ लिखेंगे सिंस matrices आर इक्वल। तो इसमें हम पहले क्वेश्चन में कहानी लिख रहे हैं थोड़ी सी, ठीक है, अगले क्वेश्चन में नहीं लिखेंगे, बट जब भी बोर्ड्स एग्जाम में आप कोई भी चीज़ सॉल्व कर रहे हैं तो प्रॉपर करिए, पूरे पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। तो since both matrices are equal so corresponding elements corresponding elements of both matrices are equal. समझ गए? तो देखो यहाँ पर 4 इक्वल टू हो जाएगा y, मतलब सीधी सी बात है y इक्वल टू हो गया 4, तो y की वैल्यू मिल गई, और z इक्वल टू हो जाएगा 3 और x इक्वल टू हो जाएगा 1। तो बस यही तो पूछा था, ये तो शुरू होते से ही खत्म हो गया। तो x y z की वैल्यू फाइंड करनी थी, कर दी, खत्म, ठीक है। इसका सेकंड पार्ट पे चलते हैं, यहाँ पर भी वही है। देखो ये भी टू बाई टू की मैट्रिक्स है, दो रो हैं दो कॉलम है, यहाँ पर भी दो रो हैं दो कॉलम है, दोनों इक्वल हैं तो इनके करस्पॉन्डिंग एलिमेंट इक्वल होंगे। तो यहाँ से ये हो जाएगा x plus y equal to six मतलब यहाँ पर अपने पास जो है ये सीधी सीधी वैल्यू नहीं मिली, मतलब पहला जो था क्वेश्चन वो तो बड़ा ही आसान सा दिया था, ठीक है, और ऐसे क्वेश्चन जो है इतनी आसानी से पूछे नहीं जाते, इतना सिंपल नहीं देंगे, ठीक है, बट ऑब्वियसली स्टार्टिंग हमेशा सिंपल क्वेश्चन से ही हम करते हैं। चलिए इसके बाद five plus z equal to five है ना, और x y equal to eight, तो अब इनको आपस में जैसे तैसे सॉल्व करके हमको जो है एक्स वाई और जेड की वैल्यू फाइंड करनी है। देखो z equal to तो अपने को सीधा सीधा मिल गया, पॉजिटिव फाइव उस तरफ जाके नेगेटिव फाइव, तो फाइव माइनस फाइव जीरो, तो z की वैल्यू तो आ गई जीरो, ठीक है। यहाँ पर क्या है x y equal to eight और x plus y equal to six, तो अपन क्या करते हैं ये वाली इक्वेशन को उठाते हैं, x equal to six minus y और यहाँ रख देते हैं, तो six minus y into y equal to eight, तो ये हो जाएगा six y minus y square equal to eight, तो ये हो जाएगा वाई स्क्वायर माइनस का सिक्स वाई प्लस का एट इक्वल टू जीरो। यहाँ से एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई जिससे आप y की वैल्यू फाइंड कर सकते हो। सो क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करो तो वाई स्क्वायर और ये हो जाएगा टू फोर ज़ार एट और टू प्लस फोर सिक्स, तो दोनों नेगेटिव लेंगे, तो माइनस का टू वाई और माइनस का फोर वाई प्लस का एट इक्वल टू जीरो, तो y कॉमन लेंगे तो ये हो जाएगा, देखो y माइनस टू, देखो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ये तो सॉल्व करते अपने को आता ही है, कोई इतनी बड़ी इसमें बात है नहीं, ठीक है। माइनस का फोर कॉमन लोगे तो ये हो जाएगा y minus two four two jar eight, so y minus two आ गया यहाँ पे, ये आ गया y minus four equal to zero, so यहाँ से y इक्वल टू आ गया positive two, y equal to आ गया पॉजिटिव फोर, मतलब दो वैल्यू आई है y की। तो सीधी सी बात है जब y की दो वैल्यू आई हैं तो x की भी दो वैल्यू आएंगी, तो यहाँ पर x की क्या वैल्यू थी अपने पास सिक्स माइनस फोर, तो मैंने थोड़ा सा बस ऐसे ही कर दिया है, बट आप थोड़ा सा प्रॉपर करिएगा। तो यहाँ पर अपन लिखेंगे when y equal to two, जब y टू रहेगा तो x क्या रहेगा सिक्स माइनस y, मतलब कि सिक्स माइनस टू मतलब फोर, तो x फोर रहेगा जब y टू रहेगा, y टू तो x four, and when, and नहीं यार, और, और when y equal to four तो x equal to six minus y यानी कि टू। समझ गए बात को? तो यहाँ पर x y z की वैल्यू पूछी तो, तो x क्या हो गया अपना, x की वैल्यू अपनी टू रहेगी कब, जब y अपना फोर रहेगा, और x की वैल्यू अपनी फोर रहेगी जब y अपना टू रहेगा, और z तो अपना ज़ीरो ही आया। समझ गया बात को? तो ये दो दो वैल्यू आई हैं, x की भी y की भी, z की तो ज़ीरो ही है। ओके, तो खैर इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। ओके, समझ गए, ठीक है। तो सेकंड पार्ट भी हो गया, थर्ड पार्ट भी इसमें है। अच्छा, यहाँ पर तो भाई आ, एक ही कॉलम दिया, आ, हाँ एक कॉलम दिया है, बाकी तीन रो दिए है, इसमें भी एक कॉलम तीन रो, तो ये तो इक्वल होना ही है। तो यहाँ से हो जाएगा x plus y plus z equal to nine और x plus z equal to five और y plus z equal to seven. अब इनको आपस में सॉल्व करना है, सॉल्व करके अपने को जो है एक्स वाई जेड की वैल्यू फाइंड करना है। तो अब अगर आप एक चीज़ देखो, आप कुछ भी एक काम कर सकते हो, x प्लस जेड क्या है फाइव, तो यहाँ पर x और z प्लस में दिख रहे हैं, इनकी जगह पर फाइव लिख सकते हैं अपन, या फिर y प्लस जेड भी सेवन है तो इस y प्लस जेड की जगह पे भी आप सेवन लिख सकते हो, ठीक है। तो बस थोड़ा सा ध्यान देना होगा इन चीज़ों पर ही। तो फर्स्ट इक्वेशन हो गई, ये अपनी सेकंड हो गई, ये थर्ड हो गई। तो यहाँ लिखेंगे फ्रॉम फर्स्ट एंड थर्ड, तो यहाँ हो जाएगा x plus y plus z equal to है नाइन, तो x as it is y plus z की जगह पे हमने लिख दिया सेवन, y प्लस जेड क्या है सेवन है ना, तो इस y प्लस जेड की जगह पे सेवन लिख दिया, खत्म। तो यहाँ से आपको x की वैल्यू मिल जाएगी। तो x इक्वल टू क्या हो जाएगा नाइन माइनस सेवन, यानी then from second, second equation क्या है x plus z equal to five, तो x आ गया two, z as it is equal to five, तो z equal to five minus two यानी कि ये आ गया थ्री। X आ गया, z आ गया, y तो आ ही जाना है क्योंकि y प्लस z सेवन है, z की वैल्यू पता है। तो फ्रॉम इक्वेशन थ्री, तो from third y plus z equal to seven, so y as it is, z कितना है अपना थ्री इक्वल टू सेवन, तो y equal to seven minus three, तो y इक्वल टू फोर। तो लीजिए x की वैल्यू टू, y की वैल्यू फोर, z की वैल्यू थ्री, खत्म, ठीक है। तो बस यहाँ पर थोड़ा सा अगर दिमाग लगा लिया जाए तो बड़े आराम से हो जाएगा बस, ठीक है, खत्म। चलो ये क्वेश्चन खत्म, चलते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन पे। तो यहाँ पर भी ऐसे ही कुछ बोला जा रहा है कि find the value of A B C and D from the equation this. तो यहाँ पर भी वही कहानी है, कुछ अलग कहाँ है कि ये दोनों मैट्रिक्स के बीच में इक्वल लगा है, मतलब अगर दो मैट्रिक्स इक्वल हैं तो इनके ऑर्डर भी सेम होंगे, साथ ही इनके करस्पॉन्डिंग एलिमेंट क्या होंगे इक्वल। तो बस, तो यहाँ पर वही कहानी लिखनी है कि since both matrices are equal so their corresponding elements are equal. तो यहाँ लिखेंगे since, since both matrices are equal, So their corresponding elements are equal. Okay, तो ये चीज मैं इसलिए लिख रही हूँ ताकि आपको याद भी रहे कि ये कॉन्सेप्ट यहाँ पर लगता है। Okay, so their corresponding elements are equal. चलो, सो ए माइनस बी का करस्पॉन्डिंग एलिमेंट हो गया माइनस वन, भाई इसका करस्पॉन्डिंग एलिमेंट ये हो गया ना, ठीक है। Two A minus two A plus C का हो गया फाइव, तो ये हो जाएगा टू ए प्लस सी, या फिर अपन यहाँ बी यही वाला लिखते हैं, two A minus B equal to zero. देखो इसका करस्पॉन्डिंग एलिमेंट ये है, इसका करस्पॉन्डिंग एलिमेंट ये है, और ये दोनों ही देखो, ये भी ए बी है, ये भी ए बी है, इन दोनों को आपस में सॉल्व करेंगे तो अपने को ए और बी की वैल्यू तो मिल ही जानी है। अच्छा सी और डी भी है, ओके ओके चलो और क्या है, ये हो गई फर्स्ट इक्वेशन, ये हो गई अपनी सेकंड इक्वेशन, यहीं कहीं थर्ड और फोर्थ और लिख लेते हैं साइड में। So two A minus sorry plus C equal to five और three C plus D equal to thirteen. ठीक है, देखो तो देखो इन दोनों इक्वेशन को अगर आप देखो तो दोनों ही ए और बी में है, तो यहाँ पर आप अगर इन दोनों को क्या करो सब्ट्रैक्ट कर दो, क्योंकि देखो यहाँ पर भी बी दिख रहा है, यहाँ पर भी बी दिख रहा है, लेकिन साइन सेम है, तो सब्ट्रैक्ट कर दो, अलग अलग हो जाएँगे। ठीक है, from first and second A minus B equal to minus one, two A minus B equal to zero, दोनों को सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो माइनस प्लस माइनस ये cancel, minus two A plus A minus का ए इक्वल टू माइनस का वन, तो ए की वैल्यू आ गई वन। अब इसी ए की वैल्यू को आप कोई भी इक्वेशन में रख दो फ्रॉम फर्स्ट, तो यहाँ आ जाएगा from first A minus B equal to minus one, तो ए की जगह पे one minus B equal to minus one, तो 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 माइनस भी उधर जाएगा प्लस का हो जाएगा, वन इधर आएगा प्लस का हो जाएगा, तो बी इक्वल टू हो जाएगा टू। ओके चलिए, तो ए और बी की वैल्यू आ गई। अब सी और डी की वैल्यू फाइंड करेंगे, तो ये अपन ने इस तरह से ये लाइन खींची, अब सी और डी फाइंड करते हैं। तो देखो हमारे पास ए आ गया है वन, बी आ गया है टू, तो यहाँ पर ए की वैल्यू रख देंगे तो सी मिल जाएगा। चलो ए वन और इसको इक्वेशन नंबर दे दो फोर, इसको दे दो फाइव, तो यहाँ लिखेंगे फ्रॉम फोर, ये क्या है two A plus C equal to five, two into A कितना आया है one plus C equal to five, तो टू वन ज़ार टू, एक मिनट यार, तो C equal to five minus two, तो सी इक्वल टू थ्री आ गया। ओके चलो अब देखो यहाँ पर सी की वैल्यू रख दो तो डी मिल जाएगा, तो थ्री सी प्लस डी, फ्रॉम वन टू, एक मिनट यार, ये थ्री, ये फोर, थ्री, फ्रॉम फोर्थ क्या है ये फोर्थ वाली three C plus D, three C plus D equal to कितना है थर्टीन। तो सी की वैल्यू रख दो, तो three three jar nine plus D equal to thirteen, तो D equal to thirteen minus nine four. तो यहाँ पर क्लियर क्लियर आपको दिख रही हैं सारी की सारी वैल्यूज, ए की, बी की, सी की और डी की। ओके, तो ये क्वेश्चन खत्म। कौन सा क्वेश्चन था? क्वेश्चन नंबर सेवन। ओके, समझ गए बात को। चलो तो अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट पर। और क्वेश्चन नंबर एट पर बढ़ने से पहले अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो भाई लाइक जरूर कर देना, लाइक किए बिना मत जाना। ओके, चलिए अब करते हैं अपना next question, question number eight. क्या बोल रहे हैं कि A equal to this is a square matrix if. अच्छा देखो, अब तो ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ गए हैं, इसमें अपने को ऑप्शन बताना है कौन सा है। तो देखो मैंने आपको क्या बताया था कि कोई भी स्क्वायर मैट्रिक्स है तो उसमें क्या होगा, जितने रो उतने ही कॉलम। नंबर ऑफ रो मान लो अगर नंबर ऑफ रो थ्री है तो नंबर ऑफ कॉलम भी थ्री ही होना चाहिए। मतलब m अगर थ्री है तो n भी थ्री होगा, मतलब कि m इक्वल टू एन। इसमें इतनी सोचने वाली कोई बात ही नहीं है, देख के ही ऑप्शन आपको सी लगा देना है। समझ गए ना बात को? तो यही हमको बोला जा रहा है कि अपने पास एक मैट्रिक्स है, ठीक है, उसके अंदर कुछ एलिमेंट हैं और m क्रॉस एन ये इसका ऑर्डर है, इज ए स्क्वायर मैट्रिक्स। अगर स्क्वायर मैट्रिक्स है तो m अगर थ्री है तो n भी आपका थ्री ही होगा। स्क्वायर मैट्रिक्स में जितनी रो उतने ही कॉलम। तो यहाँ पर वही बोला जा रहा है, if m is m is less than n, m is greater than m equal to n, none of this, obviously m और एन इक्वल होंगे तभी जाके जो स्क्वायर मैट्रिक्स है उसमें एम और एन इक्वल होंगे, तो वही चीज़ मतलब सही रहेगी ओवरऑल कहा जाएगा। ओके, तो इस तरीके से ऑप्शन जो है ये सी आपका करेक्ट है, m equal to N. Okay, चलो भाई ये तो खत्म हो गया क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या बोल रहे हैं, which of the given values of x and y make the following pairs of matrices equal। अच्छा देखो यहाँ पर हमको ये नहीं बोला है कि ये दोनों मैट्रिक्स इक्वल हैं, हमको बोला जा रहा है कि x और y की कौन सी वैल्यू के लिए ये दोनों मैट्रिक्स इक्वल होंगी। तो देखो अगर ये दोनों इक्वल हैं तो ऑर्डर तो दिख ही रहा है सेम की दो रो हैं दो कॉलम, यहाँ पर भी दो रो दो कॉलम। तो पहली चीज तो सेटिस्फाई हो गई कि अगर ये दोनों इक्वल हैं तो इनका ऑर्डर सेम होना चाहिए। दूसरी चीज क्या है कि इनके करस्पॉन्डिंग एलिमेंट जो हैं ये इक्वल होना चाहिए। तो करके देख लेते हैं। चलो तो सबसे पहली चीज तो ये हो जाएगा three x plus seven equal to zero, तो एक्स इक्वल टू आ जाएगा माइनस का सेवन अपॉन थ्री।
ये एलिमेंट इसके इक्वल होना चाहिए, राइट, ठीक है। अब देखो यहाँ पर भी x की वैल्यू मिल रही है, यहाँ से भी x की वैल्यू ही मिल रही है, तो यहाँ से और x की वैल्यू फाइंड करके देख लेते हैं, सेम आ गई तो काम बन जाएगा। And two minus three x equal to four, so यहाँ से हो जाएगा x equal to four minus two, two upon minus का थ्री, कहने का मतलब ये हो गया माइनस टू अपॉन थ्री। तो अब आप एक बात बताओ, अगर ये दोनों मैट्रिक्स इक्वल हैं तो सीधी सी बात है x की जो वैल्यू इधर वाले एलिमेंट से मिल रही है वही x की वैल्यू इधर वाले एलिमेंट से मिलनी चाहिए, बट यहाँ पर वो चीज़ हमको दिखाई नहीं दे रही। आप देखो x की यहाँ पर एक वैल्यू आ रही है माइनस सेवन अपॉन थ्री, एक वैल्यू आ रही है माइनस टू अपॉन थ्री, जो कि पॉसिबल नहीं है। मतलब कहने का ये है कि ये जो दोनों मैट्रिक्स हैं ये इक्वल ऑब्वियसली नहीं हो सकती किसी भी वैल्यू के लिए, तो नॉट पॉसिबल टू फाइंड जो है ये इसका आंसर होगा। और भी चाहो आप देखो बाकी के एलिमेंट भी से भी आप फाइंड कर सकते हो, जैसे कि फाइव इक्वल टू हो जाएगा y माइनस टू, ये वाला एलिमेंट इसके करस्पॉन्डिंग है, तो यहाँ से आपकी जो y की वैल्यू है ये माइनस टू इधर आके पॉजिटिव टू हो जाएगा, तो y की वैल्यू हो जाएगी आपकी सेवन। और इसके अलावा ये y plus one equal to eight हो जाएगा, तो यहाँ से y plus one equal to eight, तो y इक्वल टू यहाँ से भी सेवन मिल रहा है। तो y की वैल्यू तो अपने को इक्वल मिल रही है, बट x की वैल्यू तो अपने को सेम नहीं मिल रही ना। काम इन दोनों मैट्रिक्स में ही कर रहे हैं। ये देखो ये इसके इक्वल होगा, ये इसके इक्वल होगा, उससे हमने x की वैल्यू फाइंड करी बट अलग अलग निकल रही है। फिर y की वैल्यू देखी तो यहाँ से y की वैल्यू मिल जाएगी क्योंकि ये दोनों करस्पॉन्डिंग एलिमेंट है और ये दोनों करस्पॉन्डिंग एलिमेंट है, तो y की तो सेम आ गई, बट x की जो है वैल्यू सेम नहीं आई है। तो हम हमसे यही बोला जा रहा था कि x और y की कौन सी वैल्यू के लिए ये दोनों मैट्रिक्स इक्वल हो सकती हैं। तो यहाँ पर देखो एक तो ये माइनस वन अपॉन थ्री बोला गया था, एक minute sorry, minus one upon three seven, minus two upon three seven, minus one upon three, minus two upon three, इस तरह की वैल्यू दी गई है हमको, बट सीधी सी बात है एक्स की ये वैल्यूज अलग अलग आ रही हैं, तो इसीलिए नॉट पॉसिबल टू फाइंड। तो ये हो जाएगा बी ऑप्शन करेक्ट। ओके, चलिए चलते हैं अपने अगले और आखिरी क्वेश्चन पर इस एक्सरसाइज के। इसके साथ ही आपकी एक्सरसाइज 3.1 हो जाएगी खत्म। सो यहाँ पर बोला जा रहा है the number of all possible matrices of order three by three with each entry zero और वन इज। अच्छा, अब इस क्वेश्चन को ध्यान से समझो, इसी से रिलेटेड कुछ एक आध एग्जाम्पल और मैं आपको करा ही दूंगी। यहाँ पर हमको बोला जा रहा है थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स है, थ्री बाय थ्री की है ना, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A three three, A three one, A three two, A three three. अब हमको ये बोला जा रहा है कि ये जो थ्री बाई थ्री की जो मैट्रिक्स है, ठीक है, यहाँ पर विद ईच एंट्री, यानी कि यहाँ पर जो भी आपके नंबर्स हैं, यहाँ पर इसी के इक्वल मैं बना लेती हूँ कि कोई भी नंबर है उसकी जगह पे या तो आप ज़ीरो लिखोगे या वन, हर एंट्री पर आप या तो ज़ीरो लिखोगे या वन, दोनों में से कुछ एक ही बस, हर जगह पे या तो ज़ीरो या फिर वन, ज़ीरो या फिर वन, ज़ीरो या फिर वन, ज़ीरो या फिर वन, ये हमसे बोला जा रहा है। तो थ्री बाय थ्री की मैट्रिक्स है, आप इसमें कितनी जगह हैं, one two three four five six seven eight nine, और ऑर्डर से भी देखो तो थ्री बाय थ्री यानी कि नाइन प्लेस है। कितनी जगह है, नाइन। नाइन जगह को आपको सिर्फ और सिर्फ दो ही नंबर से आप फिल कर सकते हो, जीरो और वन। तो यहाँ पर वही बोला जा रहा है the number of all possible matrices. तो यहाँ पर हमको ये बोला जा रहा है the number of all possible matrices क्या हो सकती हैं आपकी, order this with each entry zero और वन। तो यहाँ पर ये फाइंड करने का एक फॉर्मूला टाइप का आप समझ लीजिए। सबसे पहले तो कि जो नंबर ऑफ एंट्रीज हैं, नंबर ऑफ एंट्रीज हैं उसकी डिग्री नंबर ऑफ एलिमेंट्स। तो आप देखोगे एंट्री क्या है सिर्फ और सिर्फ या तो जीरो या वन। अगर इसकी जगह पे एक आध नंबर और आ जाता है जीरो, जीरो और वन और टू, तो वो एंट्रीज कितनी हो जाती हैं आपकी थ्री। अगर मान लो यहाँ जीरो और वन की जगह पे आपको ये लिख देते वन और टू और थ्री और फोर, तो टोटल कितने नंबर हो जाते हैं चार। यानी चार नंबर में से ही आप कुछ भी आप, आपके जो एलिमेंट है उसमें ले सकते हो, तो चार एंट्री हो जाती है। बट यहाँ पर आपके पास दो ही नंबर है, या तो जीरो या फिर वन, तो एंट्री आपकी कितनी हो गई दो, जीरो और वन। तो यहाँ पर नंबर ऑफ एंट्री टू और नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं आप देखो, थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स है, मतलब टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट नाइन है, यहाँ से भी आप काउंट कर ही सकते हो। तो इसकी डिग्री आप लगा दो नाइन और इसको सॉल्व करोगे तो आपको मिल जाएगा five hundred and twelve, D option is correct. समझ गए? चाहो तो यहाँ लिख लो। तो बस ये है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि the number of all possible matrices of order three by three, three by three की नंबर ऑफ कितनी पॉसिबल matrices हो सकती हैं जिनमें हम हर एंट्री को या तो जीरो से फिल करें या फिर वन से, तो ऐसी फाइव हंड्रेड एंड ट्वेल्व matrices हो सकती हैं।
समझ गए? चलो तो बस यही ध्यान रखना है कि नंबर ऑफ एंट्रीज क्या है, 0 1 2 3 इस तरीके से आपको देंगे, और नंबर ऑफ एलिमेंट्स डिग्री में। ओके, समझ गए? तो खैर इसके लिए और एग्जाम्पल करने की जरूरत नहीं है, हमने सीधा सीधा यही समझ लिया नंबर ऑफ एंट्रीज की डिग्री नंबर ऑफ एलिमेंट्स, और आंसर आ गया इसका डी। ठीक है, तो इस क्वेश्चन के साथ ही एक्सरसाइज भी खत्म और आज की क्लास भी खत्म। सो आई होप कि सारे क्वेश्चन क्लियरली अच्छे तरीके से समझ में आए होंगे और वीडियो भी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है आपको तो भाई लाइक कर दिया करो, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो फटाफट से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर लो ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।